Hello everyone, welcome to Ravi Aditi classes. आज की वीडियो का टॉपिक है first in India 2023। इस वीडियो में हम first in India यानी bharat me pehle से जुड़े कुछ मोस्ट इंपॉर्टेंट current affairs के क्वेश्चंस को कवर करने वाले हैं। फ्रेंड्स, मैंने सभी क्वेश्चन सिलेक्टेड और इंपॉर्टेंट लिए हैं। अगर आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रही हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूजफुल होने वाली है। तो चलिए फ्रेंड्स, वीडियो को स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। क्वेश्चन है हमारा, from where will India's first hydrogen power train start its journey? Bharat की पहली हाइड्रोजन से चलने वाली ट्रेन कहाँ से अपनी यात्रा को शुरू करेगी? तो ये शुरू करेगी हरियाणा के जिंद से। तो पहली जो हाइड्रोजन फ्यूल ट्रेन होगी इसे ऑपरेट किया जाएगा जिंद सोनीपत रूट पे। हाइड्रोजन जो ट्रेन होती हैं, देखिए हाइड्रोजन ट्रेन जो होती हैं वो फ्यूल को यूज़ करती हैं to convert hydrogen and oxygen into electricity. मतलब हाइड्रोजन और जो ऑक्सीजन है उसको इलेक्ट्रिसिटी में कन्वर्ट करने के लिए ये फ्यूल सेल्स को यूज़ करती है हाइड्रोजन ट्रेन्स। और इंडिया में पहली बार चलेगी कहाँ पे, कौन से स्टेट में? हरियाणा स्टेट में। हरियाणा की बात करते हैं फ्रेंड्स, तो हरियाणा की कैपिटल क्या है? चंडीगढ़। हरियाणा के चीफ मिनिस्टर हैं मनोहर लाल खट्टर और हरियाणा के गवर्नर कौन है? बंडारू दत्तात्रेय। अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं, which will become India's first solar city? Bharat की पहली सोलर सिटी कौन सी बनेगी? आंसर होगा सांची, मध्य प्रदेश। तो मध्य प्रदेश का जो सांची शहर है ये भारत की पहली सोलर सिटी बनेगी। सांची सिटी जो कि मध्य प्रदेश के रायसेन डायलॉग में जो डिस्ट्रिक्ट में लोकेटेड है और ये इंडिया की पहली सोलर सिटी बनेगी। सांची जो है इसे वर्ल्ड हेरिटेज मॉन्यूमेंट्स के कारण जो है इसको जाना जाता है और यहाँ पे टोटल एक मेगावाट ऑफ इलेक्ट्रिसिटी का उत्पादन किया जाएगा, किससे? सोलर एनर्जी से। Next question, where has India's first Vedic theme park Ved One park been inaugurated? तो इसे नाम जो दिया है वो वेद वन का नाम दिया है और ये पहला ऐसा पार्क है जो कि वैदिक थीम पर आधारित है। इसका उद्घाटन कहाँ किया गया? तो उत्तर प्रदेश के नोएडा शहर में इसका उद्घाटन किया गया है। ये जो पार्क है इसमें जो हमारे चार वेदास हैं जिनका नाम है ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद और अथर्ववेद। तो एक तरीके से लोग उसको देखिए अनुभव कर सकें, एक तरीके से उनको एक्सपीरियंस मिल सके अपने नेचर से, अपने कल्चर से। तो उसी इसी का ये एक पार्क जो है वो यूनिक ब्लैंड है स्पिरिचुअलिटी का, कल्चर का और नेचर का। Next question, where has India's first cable stay rail bridge been built by the Indian Railways? भारतीय रेलवे के द्वारा जो भारत का पहला केबल स्टे रेल ब्रिज है कहाँ बनाया गया है? तो ये जो ब्रिज है इसे बनाया गया है फ्रेंड्स जम्मू कश्मीर में। ठीक है, ध्यान रखेंगे ये जो रेलवे ब्रिज है ये रियासी अंजी खड़ जो ब्रिज है उसी का ही एक पार्ट है और ये कटरा को रियासी के जो एरियाज़ हैं उनसे कनेक्ट करेगा रेल लिंक के माध्यम से।
Next question, which has become the first state in India to bring right to health bill? स्वास्थ्य का अधिकार विधेयक लाने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बना है? Rajasthan. Right to health bill ये प्रोवाइड करेगा जो राजस्थान के रेजिडेंट्स हैं, देखिए उनको एक तरीके से हॉस्पिटल, क्लिनिक, लेबोरेटरीज में फ्री ट्रीटमेंट की सुविधा उनको प्रोवाइड करेगा ये बिल। राजस्थान की बात करते हैं तो कैपिटल राजस्थान की है जयपुर, और जयपुर को फ्रेंड्स पिंक सिटी के नाम से जानते हैं। और जयपुर जो है ये भी याद रखेंगे ये वर्ल्ड हेरिटेज साइट्स में भी ये जो साइट है ये ऐड है। और फ्रेंड्स यहाँ पे चीफ मिनिस्टर कौन है? अशोक गहलोत। कालराज मिश्रा यहाँ के गवर्नर हैं। अगला क्वेश्चन है, which has become the first state in India to complete hundred percent rail electrification? सौ प्रतिशत रेल विद्युतीकरण पूरा करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बना है? Answer is Haryana. हरियाणा का जो एग्जिस्टिंग ब्रॉडगेज नेटवर्क है 1701 रूट किलोमीटर का, नाउ ये अब 100% पूरा इलेक्ट्रीफाइड हो गया है। नेक्स्ट है, where is India's first international multi modal logistic park being developed? Bharat का पहला अंतर्राष्ट्रीय मल्टी मॉडल लॉजिस्टिक पार्क कहाँ विकसित किया जा रहा है? आसाम के जोगी गोपा में इसको डेवलप किया जा रहा है। इस प्रोजेक्ट का उद्देश्य क्या है? To revive the transport network in the north east region of India, जिसमें नेबरिंग कंट्रीज भी इंक्लूड हैं जैसे भूटान और Bangladesh. Next question, which has become the first state in India to adopt water budget to deal with the problem of water scarcity in summer? गर्मियों में पानी की कमी की समस्या से निपटने के लिए जल बजट अपनाने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बना है? केरल स्टेट। ये जो वाटर बजट है ये केरल में हेल्प करेगा। देखिए जो भी वाटर की डिमांड है, जो भी वाटर रिसोर्सेज की सप्लाई है, तो उसके अकॉर्डिंगली हो कि भाई कितनी डिमांड है, कितना हमें सप्लाई करना है, इसके बारे में देखिए सारी चीज़ों को एक तरीके से फाइंड आउट करने में काफ़ी वाटर बजट मदद करेगा। Next question, in which city will India's first below sea road tunnel be built? यानी समुद्र के नीचे अंडर सी भी आप इसे कह सकते हैं कि अंडर सी जो टनल है वो किस शहर में बनाई जाएगी? आंसर इज मुंबई में। 2023 तक इंडिया की पहली वाटर टनल जो है, ये जो टनल है ये नियर जो गिरगांव है मरीन ड्राइव के आगे, उसी के पास से ये शुरू होगी। नेक्स्ट क्वेश्चन है, where is India's first Tele MANAS chatbot launched for twenty four into seven health services? Twenty four into seven स्वास्थ्य सेवाओं के लिए जो भारत का पहला टेलीमनास चैटबॉट है कहाँ लॉन्च किया गया है? तो ये जो चैटबॉट है इसे लॉन्च किया गया है जम्मू कश्मीर में।
टेलीमनास की फुल फॉर्म है tele mental health assistant and networking across state. ये जो इनिशिएटिव है ये इंश्योर करेगा the clock services for health consultant, clinical psychiatrist and advisers. तो एक तरीके से उनकी चौबीसों घंटे आपको सुविधा प्रोवाइड करने के लिए ये काफ़ी ज़्यादा ये जो इनिशिएटिव है ये चीज़ ये सुनिश्चित करेगा कि आपको इन सब एरियाज़ में चौबीसों घंटे सर्विसेज प्रोवाइड की जा सकें। नेक्स्ट क्वेश्चन है India's first indigenous nuclear reactor Kakrapar atomic energy project has started in which state. ये भारत का पहला स्वदेशी परमाणु रिएक्टर है और इसका संचालन शुरू हुआ है कहाँ पे? गुजरात स्टेट में। Next question, the first drone police unit in India started in which city? Bharat में पहली जो ड्रोन पुलिस यूनिट है इसकी शुरुआत किस शहर में की गई? तो ये शुरू हुई कहाँ पे? चेन्नई शहर में। अब इससे क्या होगा, देखिए स्पेशली जो लार्ज मीटिंग्स होती हैं, देखिए कभी शहर में या व्हीकल रजिस्ट्रेशन का डेटा रखना है, इन्वेस्टिगेट करना है, उन सभी में काफ़ी इस ड्रोन पुलिस यूनिट से मदद मिलेगी। Next question, where is India's largest private railway coach factory inaugurated? Bharat की सबसे बड़ी रेलवे कोच फैक्ट्री का उद्घाटन कहाँ किया गया? आंसर है तेलंगाना के कोंडाकल में जो है इसका उद्घाटन किया गया है। Next question, where has Geological Survey of India discovered India's biggest natural arch जो कि 184 मिलियन ईयर्स पहले की है और इसकी खोज पे कहाँ पे की है? उड़ीसा के सुंदरगढ़ में जो है जो आर्क है इसकी खोज की गई है। सुंदरगढ़ नेचुरल आर्क जो है ये आयरन जो सैंड स्टोन है उससे ये बना है, लगभग ये 184 से 160 मिलियन ईयर्स पुराना है। Next question, which village will be developed as India's first carbon neutral village? Bharat के पहले कार्बन न्यूट्रल गांव के रूप में किस गांव को विकसित किया जाएगा? तो गांव का नाम है महाराष्ट्र का भिवांडी तालुका। इसका उद्देश्य क्या है? देखिए कि जो कार्बन एमिशन है उसको रिड्यूस करना और क्लीन एंड ग्रीन एनवायरनमेंट के लिए जो परमानेंट सॉल्यूशन है, प्रैक्टिसेस हैं, उनको प्रमोट करना ही इसका उद्देश्य है। Next question, who has become the first woman president of the Competition Commission of India? भारतीय प्रतिस्पर्धा आयोग की पहली महिला अध्यक्ष कौन बनी? रवनीत कौर। सीसीआई की स्थापना हुई 14 अक्टूबर 2003 को, हेडक्वार्टर है इसका न्यू दिल्ली में। Next question, which is India's first ODF plus district? Bharat का पहला खुले में शौच मुक्त जिला कौन सा बना है? तो वो है फ्रेंड्स केरल का वायनाड डिस्ट्रिक्ट।
Next question, India's first government mother milk bank for orphans has been launched in which state? अनाथ बच्चों के लिए जो पहला सरकारी मदर मिल्क बैंक है किस राज्य में शुरू किया गया? तो इसे शुरू किया गया है उत्तराखंड स्टेट में। इस बैंक के माध्यम से जो मिल्क है देखिए वो न्यू बॉर्न बेबीज़ को प्रोवाइड किया जाएगा। जब डिलीवरी के दौरान देखिए ऐसा होता है कि कभी किसी मदर की डेथ हो जाती है तो उनके बच्चों को मिल्क प्रोवाइड करने के उद्देश्य से ये जो मदर मिल्क बैंक है इसे शुरू किया गया है। Next question, which has become the first state of India to bring public services completely on e-governance platform? E-governance platform पर सार्वजनिक सेवाओं को पूरी तरह से लाने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बना है? आंसर होगा केरल स्टेट। केरल की बात करते हैं फ्रेंड्स तो तिरुवनंतपुरम केरल की कैपिटल है। केरल में चीफ मिनिस्टर हैं पिनरई विजयन और आरिफ मोहम्मद खान जो हैं वो केरल के गवर्नर हैं। अच्छा, केरल के इंपॉर्टेंट नेशनल पार्क कई बार एग्जाम में पूछ लेते हैं, जिसमें है अनाईमुड़ाई शोला, इरेविकुलम नेशनल पार्क, माथीकेडन। एक मोस्ट इंपॉर्टेंट ध्यान रख लीजिएगा साइलेंट वैली नेशनल पार्क। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। India's first prime minister mega integrated textile region and apparel park will be established. तो भारत का जो पहला जो पीएम मित्र मेगा टेक्सटाइल पार्क है कहाँ पे स्थापित किया जाएगा? तो इसे तमिलनाडु के विरुधुनगर में स्थापित किया जाएगा। Next question, who has unveiled India's first hand hand navigated device based on Indian regional navigation satellite system? तो जो हमारे सैटेलाइट सिस्टम पर आधारित भारत का पहला हैंड हेल्ड जो नेविगेशन हैंड हेल्ड होगा, ठीक है, हैंड हेल्ड जो नेविगेशन डिवाइस है, इसका अनावरण किसने किया? तो इसे अनवील किया है फ्रेंड्स किसने? इलेना जियो सिस्टम्स ने। इस डिवाइस का उद्देश्य क्या होगा कि एक्यूरेट गाइडलाइन प्रोवाइड करेगा वेरियस इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट्स के लिए, जैसे कि railway, land survey, telecom, hydrocarbon exploration. तो उन सभी के लिए ये बिल्कुल सटीक दिशा निर्देश प्रदान करेगा। Next, where has Union Home Minister Amit Shah laid the foundation stone of India's first cooperative operated Sainik school? Bharat का पहला सहकारी संचालित सैनिक स्कूल की आधारशिला कहाँ पे रखी गई? आंसर होगा गुजरात के मेहसाणा में। और किसने रखी ये भी याद रखेंगे, होम मिनिस्टर अमित शाह ने। Next question, who will be first urban body of India to receive a single plastic recycling? Single plastic के रिसाइकलिंग पर प्राप्त करने वाला भारत का पहला नगरीय निकाय कौन सा बनेगा? तो फ्रेंड्स आंसर होगा इंदौर शहर। India's first international cruise vessel MV Empress has started its first cruise service between Chennai. मतलब भारत की पहली जो अंतर्राष्ट्रीय क्रूज वेसल है एम वी एम्प्रेस, इसने चेन्नई से किस देश के बीच में अपनी पहली क्रूज सेवा प्रारंभ की है? तो इसने प्रारंभ की है चेन्नई से फ्रेंड्स ध्यान रखेंगे कौन सी कंट्री तक, आंसर हो जाएगा। ओके फ्रेंड्स, यहाँ पे ऑप्शंस में थोड़ा सा, यहाँ सॉरी पिक्चर थोड़ी गलत लगी है, ठीक है, पिक्चर पे मत जाइएगा। यहाँ पे जो आंसर होगा वो श्रीलंका होगा। तो चेन्नई से श्रीलंका तक जो है इसने अपनी पहली क्रूज सर्विस को शुरू किया है। Next question, where will India's first green aviation fuel production unit be set up? Bharat की पहली हरित विमानन ईंधन उत्पादन इकाई कहाँ स्थापित की जाएगी? तो इसे हरियाणा के पानीपत में स्थापित किया जाएगा। Next question, where will India's first marina be made to promote coastal tourism? तटीय पर्यटन को बढ़ावा देने के लिए भारत का जो पहला मरीना है ये कहाँ बनाया जाएगा? तो इसे बनाया जाएगा बिंदूर, कर्नाटका में। इसका उद्देश्य यही होगा कि जो कर्नाटक स्टेट में कोस्टल टूरिज्म है उसको प्रमोट करना। Next question, where will India's first semiconductor plant open to make semiconductor and display? तो सेमीकंडक्टर और डिस्प्ले बनाने के लिए जो भारत का पहला सेमीकंडक्टर प्लांट है ये कहाँ पे खुलेगा? गुजरात के धोलेरा में। ये जो प्लांट है इसे स्टेबलाइज किया जाएगा वेदांता ग्रुप के द्वारा एंड एक लार्जेस्ट मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है फॉक्सकॉन, इनके द्वारा इसे स्थापित किया जा रहा है। Next question, which is the first state of India to approve good governance regulations? सुशासन विनियमों को मंजूरी देने वाला जो भारत का पहला स्टेट बना है वो कौन सा है? महाराष्ट्र। इन रूल्स का उद्देश्य क्या है कि जो अकाउंटेबिलिटी है, एक्सेस मोबिलिटी है, ट्रांसपेरेंसी है स्टेट एडमिनिस्ट्रेशन में, उसी सभी को बढ़ाना इसका उद्देश्य है। Next question, which state of India has become the first state to win the International Green Apple Awards in 2023? अंतर्राष्ट्रीय ग्रीन एप्पल अवार्ड जीतने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बना है? आंसर है तेलंगाना। तो तेलंगाना स्टेट को उसकी जो पांच बिल्डिंग्स है देखिए तेलंगाना में, और उन्हीं की ब्यूटी के लिए उसे अवार्ड दिया गया है। जो इंटरनेशनल ग्रीन एप्पल अवार्ड है ये हर एक साल प्रेजेंट किया जाता है ग्रीन ऑर्गेनाइजेशन के द्वारा लंदन में। Next question, where has Prime Minister Narendra Modi ji unveiled India's first Jal metro project? Bharat की पहली जल मेट्रो परियोजना का अनावरण कहाँ किया गया? तो इसका अनावरण किया गया है कहाँ पे? कोची, केरला में। India's first pod taxi service will be launched in which state? Bharat की पहली पॉड टैक्सी सेवा किस राज्य में शुरू की जाएगी? तो फ्रेंड्स ये जो सर्विस है ये कहाँ शुरू होगी? उत्तर प्रदेश में। ये जो सर्विस है कनेक्ट करेगी फिल्म सिटी सेक्टर 21 को जेवार एयरपोर्ट से, और जो पॉड टैक्सी है इसकी कितनी लंबी होने वाली है? 14.6 किलोमीटर।
अगला question, iPhone manufacturer Apple Inc ने किस शहर में अपना पहला जो एप्पल बीकेसी या स्टोर है कह लीजिए ओपन किया है? तो पहला स्टोर खोला गया है कहाँ पे? मुंबई शहर में। Next question, India's first solar energy powered tourist boat Suryanshu has been launched in which state? Bharat की पहली सौर ऊर्जा से संचालित जो पर्यटक नाव है सूर्यांशु, इसका ये किस राज्य में शुरू हुई है? तो ये शुरू हुई है फ्रेंड्स केरल स्टेट में। ये जो टूरिस्ट बोट है इसे Kerala state inland navigation corporation के द्वारा लॉन्च किया गया। Next question, where will India's first digital science park be established? Bharat का पहला डिजिटल साइंस पार्क कहाँ स्थापित किया जाएगा? तो इसे स्थापित किया जाएगा केरल स्टेट में। अगला क्वेश्चन है, which which is the first constitution literate district of India? Bharat का पहला संविधान साक्षर जिला कौन सा बना है? तो ये है फ्रेंड्स केरल का कोल्लम डिस्ट्रिक्ट। कॉन्स्टिट्यूंट लिटरेट होने का मतलब है कि मतलब लोगों को देखिए कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में यानी भारत के संविधान के बारे में उनको साक्षर करना। अगला क्वेश्चन है, where will India's first three D printed post office open? Bharat का पहला थ्री डी मुद्रित डाकघर कहाँ पे खुलेगा? सही आंसर है बेंगलुरु में इसे ओपन किया जाएगा और इसे लार्सन एंड टर्बो कंपनी के द्वारा मैन्युफैक्चर किया जाएगा, जो कि एकमात्र कंपनी है जो कि मैन्युफैक्चरिंग के लिए थ्री डी प्रिंटिंग टेक्नोलॉजी को यूज़ करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, which state of India has become the first state to apply blindness control policy for visually impaired people? तो जो विजुअली इम्पेयर्ड पीपल है उनके लिए ब्लाइंडनेस कंट्रोल पॉलिसी लागू करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बना है? राजस्थान। इसका उद्देश्य क्या ही क्या है देखिए कि जो विजुअल इम्पेयर्ड पीपल हैं उनकी लाइफ में देखिए एक तरीके से रोशनी को लेके आना फिर से। Next question, which state of India will with complete digital banking has become the first state? मतलब एक तरीके से पूर्ण डिजिटल बैंकिंग वाला जो भारत का पहला राज्य बना है वो कौन सा है? Kerala state. Next question, which company has India has launched the first chat GPT operated AI chatbot Lexi in India? Bharat में पहला जो चैट जीपीटी संचालित एआई चैटबॉट है लेक्सी, इसे किस कंपनी ने लॉन्च किया है? तो इस चैटबॉट को लॉन्च किया है वेलोसिटी कंपनी ने। चैटबॉट एक कंप्यूटर प्रोग्राम है जो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस और नेचुरल लैंग्वेजेस जो प्रोसेसिंग है देखिए उसको उसका यूज़ करता है ताकि जो यूज़र्स उनके क्वेश्चंस के आंसर कर सके, उनको अंडरस्टैंड कर सके। Next question, who has become the first women player in India to join the list of Wisden cricketer of the year? Wisden cricketer of the year की सूची में शामिल होने वाली भारत की पहली महिला खिलाड़ी बनी है हरमनप्रीत कौर।
अगला क्वेश्चन है, What has become the new name by changing the name of India's first semi high speed regional rail service? Bharat की पहली सेमी हाई स्पीड क्षेत्रीय रेल सेवा का नाम बदलकर नया नाम क्या हो गया है? तो इसे नया नाम दिया है Rapidex. Next question, which urban body of India to issue green bond is made? हरित बॉन्ड जारी करने वाला भारत का पहला शहरी निकाय कौन सा बना है? सही आंसर होगा फ्रेंड्स इंदौर शहर। Next question, where will the deepest metro station be built in India? Bharat में सबसे गहरा मेट्रो स्टेशन कहाँ बनाया जाएगा? आंसर है फ्रेंड्स पुणे महाराष्ट्र में। अगला क्वेश्चन है, where will India's first dark sky reserve be built? तो भारत का पहला डार्क स्काई रिजर्व कहाँ पे बनाया जाएगा? आंसर होगा लद्दाख में। Next question, where will India's first green energy based solar panel construction factory be set up? तो भारत की पहली हरित ऊर्जा आधारित सौर पैनल निर्माण फैक्ट्री कहाँ पे स्थापित की जाएगी? तो इसे स्थापित किया जाएगा उत्तराखंड स्टेट में। ये सोलर पैनल मैन्युफैक्चरिंग फैक्ट्री जो है इसे किसके द्वारा मतलब एक तरीके से बनाई जा रही है? ल्यूमिनस पावर टेक्नोलॉजी कंपनी के द्वारा। Next question, which city in India has become the first city to measure its progress towards achieving sustainable development goals? सतत विकास लक्ष्यों को प्राप्त करने की दिशा में अपनी प्रगति को मापने वाला जो भारत का पहला शहर बना है यह है मध्य प्रदेश का भोपाल शहर। अगला question, which bank is the first bank to launch the women's honour saving certificate scheme in India? Bharat में महिला सम्मान बचत प्रमाण पत्र योजना शुरू करने वाला जो पहला बैंक बना है वो कौन सा है? Bank of India. इस स्कीम के तहत महिलाएँ जो हैं वो अपना सेविंग अकाउंट ओपन कर सकती हैं पोस्ट ऑफिस में और उसमें वन थाउजेंड से टू लाख रुपीज़ को डिपॉजिट कर सकती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, IIT Madras will establish its first international campus in which country? तो आईआईटी मद्रास किस देश में अपना पहला अंतर्राष्ट्रीय परिसर को स्थापित करेगा? तो इसे स्थापित करेगा कहाँ पे? तंजानिया कंट्री में। Next question, who became the first Asian swordsman to win a bronze medal in the Asian fencing championship 2023? एशियाई तलवारबाजी चैंपियनशिप में कांस्य पदक जीतने वाली जो पहली तलवारबाज बनी उनका नाम क्या है? भवानी देवी। और ये जो चैंपियनशिप हुई थी ये हुई कहाँ पे थी? याद रखेंगे चाइना में। Next question, which state of India has become the first state to start Kalyan Kosh for MNREGA workers? MNREGA श्रमिकों के लिए कल्याण कोष शुरू करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बना है? Kerala state. Next question, where will India's first seven kilometre long twin track under sea railway tunnel be constructed? Bharat की पहली सात किलोमीटर लंबी twin track under sea rail सुरंग का निर्माण कहाँ किया जाएगा? तो इसका निर्माण होगा महाराष्ट्र के थाने में।
Next question, in which country is the first Indian Prime Minister to address the joint meeting of Congress in Prime Minister Narendra Modi two times? देखिए जून 2023 में मोदी जी ने किस देश में कांग्रेस की जो संयुक्त बैठक हुई थी उसको दो बार ये संबोधित करने वाले पहले प्राइम मिनिस्टर बने हैं। तो ये कांग्रेस या ये मीटिंग कहाँ पे हुई थी? अमेरिका में। प्राइम मिनिस्टर मोदी जी ने एड्रेस किया यूएस कांग्रेस को पहली बार एट्थ ऑफ जून 2016 में। देखिए इन्होंने संबोधित किया था। उनके अलावा इसराइल के प्राइम मिनिस्टर जो नेतन्याहू हैं उन्होंने यूएस पार्लियामेंट को तीन बार एड्रेस किया है। Next question, where will India's first new metro services be started? Bharat की पहली न्यू मेट्रो सेवा कहाँ पे शुरू की जाएगी? उत्तराखंड के देहरादून शहर में। Next question, which is the first state of India to launch digital health card for children? बच्चों के लिए डिजिटल स्वास्थ्य कार्ड लॉन्च करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बना है? उत्तर प्रदेश। अगला क्वेश्चन है, which state of India has been formed to establish a separate department for divyang? दिव्यांगों के लिए एक अलग से डिपार्टमेंट स्थापित करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा बना है फ्रेंड्स? महाराष्ट्र स्टेट। ये जो डिपार्टमेंट है ये जो देखिए जो डिसेबल्ड लोग हैं उनको फिजिकली और मेंटली दोनों तरीके से जो डिसेबल्ड हैं उनको एजुकेशनल और उनके कमर्शियल यानी शैक्षिक और व्यावसायिक दोनों तरह की उनको सर्विस प्रोवाइड करने के लिए इस डिपार्टमेंट को स्थापित किया गया है। अगला question, which district of India has become the first district to deploy at the ground level of five G use cases? Five G उपयोग मामलों की ज़मीनी स्तर पर तैनाती करने वाला जो भारत का पहला जिला बना वो है मध्य प्रदेश का विदिशा डिस्ट्रिक्ट। फाइव जी टेक्नोलॉजी मतलब है फिफ्थ जनरेशन मोबाइल नेटवर्क, और जो फाइव जी नेटवर्क है ये मिलीमीटर वेव स्पेक्ट्रम में वर्क करेगा, जो कि एक तरीके से इंटरनेट की बहुत ही एक ह्यूज अमाउंट्स में देखिए आप बहुत जल्दी स्पीड से डेटा को भेज सकेंगे। Next question, which is the first state of India to include robot elephant for temple ritual duties? मंदिर अनुष्ठान कर्तव्यों के लिए रोबोट हाथी को शामिल करने वाला जो भारत का पहला राज्य बना है वो कौन सा है? आंसर है Kerala state. Who became the first airport of India with free reading lounge? मुफ्त रीडिंग लाउंज वाला जो भारत का पहला एयरपोर्ट बना है वो कौन सा है? तो फ्रेंड्स यहाँ पे राइट आंसर हमारा होगा लाल बहादुर शास्त्री एयरपोर्ट और ये लोकेटेड है वाराणसी में। Next question, who has become the first female officer of Indian Air Force to receive the bravery award? वीरता पुरस्कार पाने वाली भारतीय वायुसेना की पहली महिला अधिकारी बनी है दीपिका मिश्रा। दीपिका मिश्रा मध्य प्रदेश से बिलोंग करती हैं और इन्हें जो है वायुसेना जो मेडल है इसे सम्मानित किया गया है।
Next question, which will be the first state of India to include 100% electric vehicles in government department by 2030? 2030 तक सभी सरकारी विभागों में 100% इलेक्ट्रिक व्हीकल शामिल करने वाला पहला राज्य कौन सा होगा? Answer is Uttar Pradesh. Uttar Pradesh सरकार ने इनिशिएटिव लिया है ताकि एनवायरनमेंट को सेव किया जा सके और जो इलेक्ट्रिक मोबिलिटी है उसे हम अपनाएं। अगला question, in which city the successful trial of India's first under water metro train is done? Bharat की पहली अंडर वाटर मेट्रो ट्रेन का सफल परीक्षण किस शहर में किया गया? आंसर होगा फ्रेंड्स कोलकाता में। इस ट्रायल के दौरान जो मेट्रो रेल थी इसे हुगली रिवर के अंदर 520 मीटर का जो टनल था उसमें ऑपरेट किया गया और इस ट्रेन के साथ जो हावड़ा मेट्रो स्टेशन है ये इंडिया का डीपेस्ट मेट्रो स्टेशन बन जाएगा। Next question, where is India's first national centre for excellence in green port and shipping? Green port और शिपिंग में जो भारत का पहला राष्ट्रीय उत्कृष्टता केंद्र है ये कहाँ पे है? तो इसकी स्थापना की गई है गुरुग्राम में। Next question, for the first time in India which player will be named hockey stadium? Bharat में पहली बार किस खिलाड़ी का नाम जो है, मतलब एक हॉकी स्टेडियम का नाम रखा जाएगा किस खिलाड़ी के नाम पे? आंसर है रानी रामपाल। और जो हॉकी स्टेडियम होगा उसका नाम क्या होगा? Rani girl hockey turf. Next है, which village will be known as first village of India? कौन सा गांव भारत के पहले गांव के नाम से जाना जाएगा? आंसर इज उत्तराखंड का माना विलेज। बॉर्डर रोड ऑर्गेनाइजेशन है जो इसका एंट्रेंस गेट है ना, उस पर देखिए इंडिया के पहले विलेज का देखिए नाम टैग लगाया है। तो पहले तो ये लास्ट विलेज कहा जाता था, लेकिन अब ये इंडिया का पहले विलेज के नाम से जाना जाएगा। ये उत्तराखंड के चमोली डिस्ट्रिक्ट में जो इंडिया चाइना बॉर्डर है उसी के पास सिचुएटेड है। Next question, the Geological Survey of India has discovered lithium reserve for the first time in India. पहली बार जो लिथियम के भंडार हैं इसकी खोज की गई है जम्मू कश्मीर के रियासी डिस्ट्रिक्ट में। लिथियम से क्या होता है देखिए, तो लिथियम एक नॉन फेरस मेटल होता है जिसे हम जो बैटरीज होती हैं जैसे मोबाइल, लैपटॉप, इलेक्ट्रिक व्हीकल की, उनको बनाने में जो चार्जेबल बैटरीज उनको बनाने में लिथियम का यूज़ किया जाता है। अगला क्वेश्चन है, where has India's first hybrid sounding rocket launched? तो भारत का पहला जो हाइब्रिड साउंडिंग रॉकेट है इसे लॉन्च किया गया है तमिलनाडु के पट्टीपुलम से। इस रॉकेट को यूज़ किया जाएगा वेदर, एटमॉस्फेरिक कंडीशन और रेडिएशन के रिसर्च में, यानी अनुसंधान में इसको यूज़ किया जा सकता है। Next question, which district of India has been made to provide basic documents to all tribals? सभी आदिवासियों को बुनियादी दस्तावेज उपलब्ध कराने का जो प्रावधान है या किस जिले के द्वारा ऐसा किया गया है? केरल के वायनाड डिस्ट्रिक्ट के द्वारा।
Next question, India's first electric AC double decker bus is inaugurated in which city? Bharat की पहली जो एसी डबल डेकर बस है इसका उद्घाटन किस शहर में किया गया? तो फ्रेंड्स इसको, इसका इनॉग्रेशन किया है मुंबई शहर में। Next question, where is India's first animal birth control training centre established? Bharat का पहला पशु जन्म नियंत्रण प्रशिक्षण केंद्र कहाँ पे स्थापित किया गया है? उत्तरा, उत्तर प्रदेश के लखनऊ शहर में। अगला क्वेश्चन है, where has union minister Nitin Gadkari unveil buses running from the first methanol? मतलब मेथनॉल से चलने वाली जो बसेस हैं उनका अनावरण नितिन गडकरी जी ने कहाँ पर किया? बेंगलौर शहर में। मेथनॉल को देखिए प्रोड्यूस किया जा सकता है कार्बन मोनोक्साइड, कार्बन डाइऑक्साइड और हाइड्रोजन की रिएक्शन से थ्रू, जिसे कहा जाता है syngas. Next question, which state of India has been formed to use a robotic scavenger called Bandicoot to clean the sewage? तो सीवेज साफ करने के लिए बांदीकूट नाम के जो रोबोटिक स्केवेंजर हैं यानी सफाई कर्मी है, इसका उपयोग करने का निर्णय लिया है। ये कहाँ पे उपयोग किए जा रहे हैं? केरल स्टेट में। Who has become the first woman pilot of India to blow Sukhoi fighter aircraft 30 MKI? तो 30 MKI जो सुखोई फाइटर एयरक्राफ्ट है इसे उड़ाने वाली पहली महिला पायलट बनी है अवनी चतुर्वेदी। अवनी चतुर्वेदी बिलोंग करती हैं मध्य प्रदेश से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, where is India's first and world second infantry museum open for the general public? ये इंडिया का तो पहला देखिए ऐसा और दूसरा इन्फेंट्री, विश्व का दूसरा इन्फेंट्री संग्रहालय है और ये खुला है मध्य प्रदेश के महू में से ओपन किया गया है। अगला question, where will India's first Buddhist university Dhammadeepa international Buddhist university be built? तो ये पहली देखिए इंडिया की बौद्ध विश्वविद्यालय है और इसे बनाया जाएगा कहाँ पे? त्रिपुरा स्टेट में। Next, where is India's first telecom network link based on quantum computing? Quantum computing पर आधारित जो भारत का पहला दूरसंचार नेटवर्क लिंक है ये कहाँ पे शुरू किया गया? इसे न्यू दिल्ली में स्टार्ट किया गया। Next question, researchers of which institute have developed India's first and only DNA vaccine for the treatment of dengue fever? Dengue बुखार के इलाज के लिए जो भारत का पहला और एकमात्र डीएनए टीका है इसे विकसित किया है किसने? India National Centre for Biological Sciences Bengaluru के द्वारा इसे विकसित किया गया।
अगला question, which state of India has been made to start an insurance scheme for silk producers? Bharat के किस राज्य में रेशम उत्पादकों के लिए बीमा योजना शुरू की गई? तो इसे शुरू किया गया उत्तराखंड स्टेट के द्वारा। उत्तराखंड पहला स्टेट बना है जिसने सिल्क ग्रोअर्स के लिए इंश्योरेंस स्कीम को शुरू किया है। जैसे कभी होता है ना कि क्लाइमेट चेंज हो जाता है या कोई ऐसा अन्य डेंजर आ जाता है जिसकी वजह से उनकी जो उनकी उनके ऊपर बहुत ज़्यादा उसका इफ़ेक्ट पड़ता है, तो उसी के लिए ये जो इंश्योरेंस स्कीम है वो शुरू की गई है। Next question, where is India's first glass igloo restaurant open? तो भारत का पहला जो ग्लास इग्लू रेस्टोरेंट है ये खुला है जम्मू कश्मीर के गुलमर्ग में। Next question, which is the first union territory of India to fully adopt digital methods? Digital तरीकों को पूर्ण रूप से अपनाने वाला जो भारत का पहला यूनियन टेरिटरी बना वो कौन सा है? जम्मू कश्मीर। सो, यहाँ पे फ्रेंड्स हमारे क्वेश्चंस कंप्लीट होते हैं। चलिए टेस्ट की बात करते हैं। आप इनके आंसर हमें कमेंट बॉक्स में बताइएगा। तो पहला क्वेश्चन है, where has India's first cable stay rail bridge being built by the Indian Railway? तो इंडिया का पहला जो केबल स्टे रेल ब्रिज है ये कहाँ पे बनाया गया है? दूसरा क्वेश्चन, इंडिया की पहली अंडर सी रोड टनल ये कहाँ पे बनाई जाएगी? तो इन दोनों क्वेश्चन के आंसर आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। इसी के साथ फ्रेंड्स इंपॉर्टेंट टॉपिक कंप्लीट होता है। Thank you so much for watching this video.